मार्केट के जो बड़े मूव्स होते हैं जो वेल्स के द्वारा लिए जाते हैं, अगर आप उनके अकॉर्डिंग चलोगे तो आपको ज़बरदस्त कमाने से कोई भी नहीं रोक सकता है। लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पे स्ट्रेटेजीज को समझना पड़ेगा। आज के इस वीडियो में मैं आपको LIQUIDITY COLLECTION के बारे में बताऊंगा। इस LIQUIDITY COLLECTION के कॉन्सेप्ट को समझ गए ना आप, तो आप भी वेल्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक्शन लेने स्टार्ट कर देंगे। LIQUIDITY COLLECTION एक टफ वर्ड लग रहा होगा आपको, लेकिन मैं इतना ईजी लैंग्वेज में समझाऊंगा आपको कि एक बच्चा भी समझ जाएगा कि क्या चीज़ होती है। तो आप ध्यान से सुनना, LIQUIDITY COLLECTION होता क्या है। फॉर एग्जांपल, आपको हज़ार आइसक्रीम की नीड है और आप एक छोटी सी बेकरी में जाते हैं और आप बोलते हैं भैया मेरे को हज़ार आइसक्रीम चाहिए, तो वो आपको बेकरी का ओनर ऐसे बोलेगा कि भैया मेरे पास हज़ार आइसक्रीम तो नहीं है, आपको मैं ज़्यादा से ज़्यादा सौ आइसक्रीम दे सकता हूँ। मीन्स उसके पास लिक्विडिटी नहीं है, वो आपको हज़ार आइसक्रीम नहीं दे सकता है। तो आपको हज़ार आइसक्रीम तो चाहिए ही, तो आपको क्या करना पड़ेगा, या तो आपको बहुत ज़्यादा ये छोटी छोटी ये बेकरीज है उनके पास जाके कलेक्ट करना पड़ेगा, सौ सौ आइसक्रीम, दो सौ आइसक्रीम ऐसे करके हज़ार आइसक्रीम का आपका कोटा पूरा हो जाएगा। तो इसको ही तो बोलते हैं LIQUIDITY COLLECTION. छोटी छोटी बेकरी के पास जाके आपने पूरा यहाँ पे जो आपके हज़ार आइसक्रीम की नीड थी वो कलेक्ट करी, या आप पाँच हज़ार आइसक्रीम ले लो या ज़्यादा ले लो, या फिर आप एक काम कर सकते हैं, एक ही जगह जहाँ पे आइसक्रीम बनती है, फैक्ट्री बोलो, वहाँ पे जाके आपको अपनी यह लिक्विडिटी को पूरा करना पड़ेगा। और ऐसा ही मूव ये वेल्स लेते हैं। वेल्स का मूव इसी तरीके से होता है, यूँ नहीं वो बार बार ऐसे पंप डंप करते हैं। ऐसा इम्पॉसिबल है बिना लिक्विडिटी के बड़े पंप एंड डंप आना, नहीं हो सकता ऐसा। सपोज करो मार्केट में लिक्विडिटी है ही नहीं, तो वेल्स कहाँ से सेल करेंगे, कहाँ से बाई करेंगे। लिक्विडिटी होना इंपॉर्टेंट है। बड़े ऑर्डर्स होते हैं वेल्स के, पचास मिलियन, सौ मिलियन इस तरीके के। तो वो चीज़ करने के लिए आपको उनके कॉन्सेप्ट को समझना होगा। जैसे अब मैं, अब ये तो आपको मैं सिंपल ये जो अपनी डे टू डे लाइफ में होता है उस अकॉर्डिंग समझाया मैं आपको आइसक्रीम का एग्जांपल देके। अब मैं आपको ये जो वेल्स का एग्जांपल देके समझाता हूँ कि वो किस तरीके से यहाँ पे LIQUIDITY COLLECTION करते हैं। फॉर एग्जांपल Bitcoin की प्राइसेस सत्रह हज़ार डॉलर पे आई थी, तो वो थोड़ा बहुत प्राइसेस को नीचे लेके जाए जा रहे थे ताकि लोगों को लगे कि और नीचे जाएगा। तो यहाँ पे शॉर्ट करने वाले दबा दब यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन यहाँ पे ओपन करे होंगे, हाई लेवरेज से ओपन करे होंगे। जब वहाँ पे इनफ, इनफ यहाँ पे शॉर्ट वालों की यहाँ पे लिक्विडिटी हो गई तो उन्होंने यहाँ पे ऊपर पंप कराया मार्केट को, नीचे अच्छी खासी लिक्विडिटी करा के पंप कराया ताकि उन सबको वो लपेटे जाए। तभी अचानक से ऐसे ज़बरदस्त मूव आते हैं। और ऊपर का एग्जांपल है, जैसे सपोज करो Bitcoin की प्राइसेस, अ, सिक्सटी नाइन के अराउंड थी डॉलर, तो वहाँ पे क्या हुआ, बाई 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 कराए जा रहे थे। लोगों को ये लग रहा था कि अब यहाँ एंड ऑफ द ईयर दो हज़ार इक्कीस की बात कर रहा हूँ, दो हज़ार इक्कीस के एंड में बहुत अच्छा खासा Bitcoin जाएगा, एक लाख डॉलर जाएगा। मीडिया में भी यही सब चीज़ें थी कि Bitcoin एक लाख डॉलर जाएगा। ये सब चीज़ ये, ये बड़े बड़े वेल्स होते हैं उनके द्वारा की जाती है ताकि मार्केट में हाइप हो जाए ज़्यादा से ज़्यादा बायर्स आएँ, लिक्विडिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए और फिर वो क्या करें, वो डंप कर दे मार्केट को। क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विडिटी होगी तब भी बड़े मूव्स आएंगे, ज़्यादा लिक्विडिटी नहीं है बड़े मूव्स नहीं आएंगे। तो इस चीज़ का आप फ़ायदा उठा सकते हैं। एक सिंपल मैनर में आपको समझा दिया हूँ कि किस तरीके से वेल्स बाई सेल के यहाँ पे क्या करते हैं, कैसे फाइंड आउट करना है। सिंपल सा है, जैसे मार्केट के कुछ इंपॉर्टेंट की लेवल्स होते हैं, वहाँ पे वो किस तरीके से प्राइस का मूवमेंट हो रहा है। फॉर एग्जांपल सपोज करो अभी की बात करता हूँ, तो अभी के फ़िलहाल में क्या हो रहा है, जो शॉर्ट करने वाले थे, जिन्होंने ये बाईस हज़ार के अराउंड यहाँ पे Bitcoin की प्राइसेस की, तो शॉर्ट के ऑर्डर खतरनाक लगाए थे। उनको लग रहा था कि Bitcoin की प्राइस और ज़्यादा स्लिप होगी, लेकिन यहाँ पे क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा शॉर्ट के ऑर्डर लगे और लॉन्ग के कम थे। तो वेल्स ने क्या किया, यहाँ पे लिक्विडिटी मिल गई उनको इनफ, पंप करा ले गए। सिंपल समझ में आई आपको बात। और अब क्या हो सकता है, जो वो शॉर्ट वाले हैं जब तक वो लिक्विड नहीं होंगे ना तब तक वो पंप कराए जाएंगे। यही होता है, जब तक वो नीचे वालों को लपेट नहीं देंगे ना तब तक पंप कराएंगे। और कहाँ पे जाके लिक्विड हो सकते हो, पच्चीस हज़ार डॉलर, छब्बीस हज़ार डॉलर के अराउंड, समझ रहे हो। और जो लॉन्ग कर रखे हैं उनका यहाँ पे कम लिक्विडिटी है तो नीचे ले जाने के चांसेस कम है। लेकिन एक बार उनको लिक्विड करा दिया तो फिर वापस से वो लिक्विडिटी कलेक्शन करेंगे, फिर वो नेक्स्ट मूव लेंगे। वेल्स इस तरीके से चलते हैं, जो बड़ा पैसा लगाते हैं वो कभी इस तरीके से आनंद फानंद में ट्रेडिंग नहीं करते हैं, मैं यहाँ पे ले लूँ, मैं वहाँ कर दूँ, वो मैं वो कर लूँ। तो जो मैं आपको ये लिक्विडिटी कलेक्शन का कॉन्सेप्ट समझाया हूँ, इसको हमेशा दिमाग में रखना, इतना ईजी मैनर में समझाया हूँ, ये हमेशा आपके दिमाग में होना चाहिए। जहाँ पे भी इंपॉर्टेंट की लेवल्स हैं वहाँ पे ये देखो कि लिक्विडिटी कलेक्शन तो नहीं हो रहा कहीं। लिक्विडिटी कलेक्शन हो रहा है तो उनकी तरह ही आप एक्शन लो, आपको ज़बरदस्त प्रॉफिट होगा, क्योंकि आप वेल के तरह आप एक्ट कर रहे हैं। समझ में आ गई आपको सारी बात? आई होप मैंने आपको जो भी चीज़ें बताई है सबको समझ में आ गया होगा। अगर इस वीडियो में आपको जरा सा भी नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे भी आपको इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहेंगे।